पीयम मोदी के ध्यान और मौन को लेकर सोसल मीडिया पर कवायद लगातार जारी है। सोसल मीडिया पर ये दावा किया जा रहा है कि पीयम मोदी 45 घंटे के लिए मौन और साधना में लगातार लीन रहेंगे। के आखरी चरण के लिए लोगों को बढ़ चड़ हिसा के लेने के लिए कहा गया है। दूसरी तरफ जीडिपी के नए आकड़े को लेकर बधाई दी गई है। और एक और ट्वीट में पीयम मोदी ने असाम मनिपूर में घाले मिजोरम त्रिपुला वेस्ट बंगाल को साइकलोन रेमल से बचने की काम ना की है। पीयम मोदी की इन चिंताओं को लेकर लोग सोसल वीडिया पर मजाक बना रहे है। दूबराठी ने कहा ये कैसा मेडिटेशन है। कि आप हर इस्तिती पर नजर भी बनाए हुए हैं और ट्वीट भी कर रहे हैं। दोनों चीजे एक साथ कैसे हो सकती है। सिवानी बर्वा ने कहा सर को अभी चैन से ध्यान लगाना चाहिए ये सब चिंता छोड़ देनी चाहिए क्योंकि 45 घंटे के मौन ब्रत और एकाग्र चित होकर ध्यान लगाना चाहिए। कोफल गांधी नाम के पैरोडियूजर ने कहा ये टीम वाले बिना पूछे ट्वीट कर रहे हैं या बीच बीच में कहां खोल लेते हैं मोदी जी। तो वहीं स्टेंड अप कॉमेडियन वरुन ने कहा है ये ध्यान लगाना नहीं दरसल ध्यान खीचना है। वरुन ने पीए मोदी की तमाम मुद्राओं में सोचल मीडिया पर वारल तस्वीरों को एकात्र करते हुए कहा है कि जिस तरीके से ध्यान मुद्रा का परचार पीए मोदी कैमरा मैन के माद्यम से अलग अलग एंगल से कर रहे हैं वो कोई ध्यान लगाना नहीं इसे लोगो रिसी, मुनी और योगी दिखाने की कोशिस हो रही है लोगोंने इन्हें कैमरा जी भी बताते हुए कहा है कि हर एंगल से फोटो खिचवा रहे हैं ध्यान तो बहाना है, मीडिया में आना इनका असली मकसद है लोगों का कहना ये भी है कि ध्यान की मुद्रा में अलग अलग पोजिशन में बैठना कौन सी ध्यान की मुद्रा है ध्यान मुद्रा एक होती है, 45 घंटे में 45 से जादा मुद्रा ये दिखाती हैं कि पियम मोदी ध्यान की मुद्रा में सिर्फ फोटो खिचाने गए है दोस्तों इस पूरे मामले पर सोसल मेडिया की इन कवायदों के इतर आप क्या सुचते हैं अपनी राय हमें वीडियो के कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें